Hello friend, welcome back to my channel. Friends friends आज मैं आपको ये Laddu Gopal ji ka woollen dress, lotus flower petal design dress बनाना बताऊंगी। ये देखिए बनाने में बहुत इजी है, देखने में देखिए कितना सुंदर लगता है, एकदम लोटस फ्लावर जैसा लगता है। इसको आप किसी भी साइज़ में बना सकते हैं। मैंने ये दो नंबर के लड्डू गोपाल जी का बनाया है और किसी भी कलर में बना सकते हैं। मैंने ये देखिए बेबी ऊल लिया है और नौ नंबर का क्रोशिया हुक लिया। देखिए नौ नंबर का क्रोशिया हुक और बेबी ऊल लिया है, इसे मैंने बनाया। आइए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने दो नंबर के लड्डू गोपाल का चोली बना लिया है। आपके लड्डू गोपाल जिस साइज़ के हैं आप उस साइज़ का चोली बना लीजिए। हर साइज़ का चोली का वीडियो मेरे चैनल पर दिया गया है, आप वहां से आपके लड्डू गोपाल जिस साइज़ के हैं उस साइज़ का आप चोली बना लीजिए। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं क्या करूँगी, देखिए एक दो तीन, तीन चेन बनाऊँगी और हर चेन में मैं दो दो डबल क्रोशिया, ये तीन चेन का एक डबल क्रोशिया हो गया, सेम स्पेस में यहाँ पे एक और डबल क्रोशिया, तो ये दो हो गया। फिर इसके सेकंड चेन में दो डबल क्रोशिया, फिर इसके सेकंड चेन में दो डबल क्रोशिया। इसी तरह से इस पूरे रो को बना के कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। इस रो में मेरे पास सिक्सटीन डबल क्रोशिया है, तो यहाँ पे मेरे पास थर्टी टू यानी कि बत्तीस डबल क्रोशिया हो जाएगा। बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये रो मेरा बन के कंप्लीट हो गया है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, यहाँ पे जो ये थर्ड चेन है इसमें मैं क्रोशिया डाल के इसको स्लिप स्टिच से जोड़ दूँगी। देखिए ये मेरे चोली का फर्स्ट राउंड बन के कंप्लीट हो गया। देखिए अब देखिए फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ से डिज़ाइन बनाना शुरू करूँगी। अगर आपके लड्डू गोपाल बड़े साइज़ के हैं तो आप एक दो रो घेर बना लीजिए, उसके बाद डिज़ाइन बनाना शुरू करिएगा। मेरे यहाँ छोटे दो नंबर के लड्डू गोपाल हैं, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस डबल क्रोशिया बनाऊंगी। और देखिए यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, एक चेन को स्किप करके दूसरे चेन में मैं डाल के एक सिंगल क्रोशिया बना दूंगी इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से आएगा। ये दस मैंने बना लिया है, दस चेन। और फिर यहाँ से मैं देखिए यहाँ पे सिंगल क्रोशिया जोड़ दिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस चेन बना लिया। एक चेन को स्किप करके सेकंड चेन में मैं एक सिंगल क्रोशिया बना दूंगी। देखिए फ्रेंड, इसी तरह से इस पूरे सर्कल को बना के कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये रो मेरा बन के कंप्लीट हो गया है। अब मैं क्या करूँगी, देखिए यहाँ पे हर चेन में मैं एक एक सिंगल क्रोशिया, सॉरी इस चेन में मैं आठ सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए एक दो तीन चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ। आठ सिंगल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन बनाऊंगी और फिर मैं इधर भी आठ सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। देखिए मैंने दोनों साइड आठ आठ सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब फिर मैं यहाँ पे इसी तरह से आठ सिंगल क्रोशिया बनाऊंगी। यहाँ पे देखिए आठ सिंगल क्रोशिया, तीन चेन और फिर आठ सिंगल क्रोशिया। इसी तरह से इस पूरे पूरे राउंड को बना के कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये रो मैंने बना के कंप्लीट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी कि पिंक कलर के उनसे आगे का, देखिए ये बेबी वूल है, इससे मैं आगे का डिज़ाइन बनाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इस तरह से एक लूप बनाऊंगी। देखिए लूप बनाने के बाद यहाँ से जहाँ से मैंने सिंगल क्रोशिया बनाना शुरू किया था, यहाँ पे क्रोशिया डाल के धागे को खींच दूँगी। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाऊंगी। और देखिए यहाँ पे जितना सिंगल क्रोशिया मैंने बनाया था सब में मैं एक एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने एक एक डबल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पे जो ये मैंने तीन चेन बनाया था, इसमें देखिए एक डबल क्रोशिया ये बनाया। अब यहाँ पे देखिए दो डबल क्रोशिया, देखिए इस चेन के बीच में मैंने एक सेम स्पेस पे एक दो डबल क्रोशिया। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो डबल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन बना के और देखिए यहाँ पे इस तरह से क्रोशिया डाल के स्लिप स्टिच कर दूँगी। फिर इसमें मैं दो डबल क्रोशिया बनाऊँगी। देखिए एक, दो, दो डबल क्रोशिया बनाऊंगी। फिर देखिए यहाँ पे मैं हर चेन में डाल के एक एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा बन गया एक पैटर्न इस तरह से। अब देखिए फिर दूसरे पैटर्न में यहाँ से मैं क्रोशिया डाल के, जहाँ से मैंने सिंगल क्रोशिया बनाना शुरू किया था, यहाँ से यहाँ तक मैं हर चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। और यहाँ पे जो ये बीच में मैंने दो का चेन बनाया है, तीन का चेन बनाया है, इसमें मैं दो डबल क्रोशिया, और जैसे यहाँ पे मैंने बनाया है तीन चेन और इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाया है चेन में, उसी तरह से इस पूरे रो को बना के कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये रो मेरा बन के, ये देखिए मैंने बना के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए ये जो थर्ड चेन है इसमें मैं इस तरह से क्रोशिया डाल के स्लिप स्टिच कर दूँगी और धागे को मैं कट। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं सबसे पहले क्या करूँगी, ग्रीन कलर का धागा ले लिया मैंने, इस तरह से मैं लूप बनाऊँगी। देखिए लूप बना के आप देखिए फ्रेंड्स, ये एक पेटल है और ये जो इस पेटल को मैं इस तरह से देखिए इस तरह से मैं करूँगी और इस बीच में देखिए इस बीच में इस तरह से क्रोशिया डाल के देखिए इस तरह से क्रोशिया इस बीच में डाला और यहाँ पे जो देखिए ये इधर का है, इधर का डबल क्रोशिया है और ये इस पेटल का डबल क्रोशिया है। इस बीच का जो स्पेस है देखिए यहाँ पे इस तरह से क्रोशिया डाल के धागा निकाल के एक सिंगल क्रोशिया, फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन बनाऊंगी। फिर देखिए <clears throat> इस पेटल को ऐसे इस तरह से मोड़ के मोड़ के और देखिए इसका जो ये बीच वाला है चेन देखिए इसमें मैं इस तरह से क्रोशिया डाल के और एक सिंगल क्रोशिया, फिर यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन बनाऊंगी। फिर इस पेटल को देखिए इस तरह से करके और यहाँ का जो ये बीच का चेन है देखिए इस तरह से करके इस बीच में इस तरह से क्रोशिया डाल के लूप निकाल के एक सिंगल क्रोशिया। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये लोटस शेप में इस तरह से सेट होते जाएगा सब पैटर्न। इस सर्कल को पूरा कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने बना लिया है। देखिए पूरा सर्कल सर्कल को तैयार कर लिया है स्लिप स्टिच से जोड़ के। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ पे जो एक सिंगल क्रोशिया बना और ये सिंगल क्रोशिया, इसके बीच में जो ये तीन चेन है, इसमें मैं सबसे पहले क्या करूँगी, देखिए एक दो तीन, ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया का, और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, चार चेन इस बीच का, और देखिए इसी सेम स्पेस में मैं एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी। देखिए ये मेरा इस तरह से आएगा। अब देखिए इस चेन से इस चेन के बीच में जाने के लिए यहाँ पे बीच में हम एक दो, दो चेन बनाएंगे और फिर देखिए अब इस बीच में मैं एक डबल क्रोशिया और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, चार चेन और फिर सेम स्पेस पे एक डबल क्रोशिया। देखिए ये मेरा इस तरह से बन के आएगा। यहाँ पे भी ये इस तरह से है। और फिर देखिए इस चेन से इस चेन के बीच का दूरी यहाँ पे एक दो, दो चेन बनाएंगे और फिर इसमें एक डबल क्रोशिया, एक, एक डबल क्रोशिया हो गया। और यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, चार चेन, फिर एक डबल क्रोशिया। देखिए फिर यहाँ पे दो चेन बना के देखिए इसमें आ जाएंगे, दो चेन बना के इसमें एक डबल क्रोशिया, चार चेन और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से देखिए ये इस तरह से बन के आएगा। इस तरह से इस पूरे सर्कल को बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये रो मेरा पूरा बन के कंप्लीट हो गया है। देखिए यहाँ पे मैंने दो चेन बना ली लास्ट में, और यहाँ पे जो ये मैंने देखिए सात चेन बनाया था, इसमें मैं देखिए एक दो तीन थर्ड चेन में डाल के इस तरह से स्लिप स्टिच कर दूँगी। तो देखिए ये चार दो चार दो करके चेन मैंने बनाया है। तो ये जो चार वाला चेन है इसमें मैं डाल के एक सबसे पहले एक सिंगल क्रोशिया करूँगी और फिर देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चेन बनाऊंगी और सेम स्पेस में डाल के एक सिंगल क्रोशिया कर दूँगी। देखिए मैं इस तरह से आएगा। फिर यहाँ पे मैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस चेन बनाऊंगी और इसी चेन में डाल के मैं एक सिंगल क्रोशिया कर दूंगी।
फिर यहाँ पे मैं सात चेन बनाऊंगी। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और फिर सेम स्पेस पे डाल के मैं एक सिंगल क्रोशिया कर दूँगी। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा इस तरह से बन के आएगा। अब यहाँ पे जो ये दो दो चेन बीच में है, यहाँ पे देखिए एक चेन लेके यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक चेन लेके और इसमें मैं आके मैं यहाँ पे चार चेन के ऊपर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर यहाँ पे सात चेन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात चेन बना के एक सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस चेन बना के एक सिंगल क्रोशिया। फिर यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात चेन बना के एक सिंगल क्रोशिया। यहाँ पे फिर एक चेन बनाऊंगी और ये जो दो चेन के ऊपर इस तरह से क्रोशिया डाल के एक सिंगल क्रोशिया, फिर एक चेन बना के इसमें मैं जैसे मैंने यहाँ पे बनाया है देखिए वैसे देखिए ये जो ये जो लीव्स है ये पत्ते के शेप में आ जाएगा। और यहाँ पे देखिए इसके इस इस दोनों पत्ती के बीच में ये आएगा इस तरह से। इस तरह से इस पूरे सर्कल को बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा ये मैंने ग्रीन कलर से पेटल भी बना के कंप्लीट कर लिया है। ये मेरा बन के कंप्लीट हो गया है। Thanks for watching.